नमस्कार, मैं हूँ राशिका बजाज और आप देख रहे हैं gn bharat. पंचायत सचिव अभ्यर्थियों की धरना अभी तक जारी है। यहाँ पर अभ्यर्थियों की संख्या कम है। कुछ लोग दिल्ली गए हैं, सुप्रीम कोर्ट में तेईस को सुनवाई होगी, और कुछ लोग राहुल गांधी से मिलने गए हैं, तो कुछ लोग गिरिडीह गए हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं जो हमारे साथ अभी मौजूद है। अभ्यर्थियों की संख्या काफ़ी कम हो गई है, तो बाकी लोग कहाँ गए हैं?
एक तो है कि हमारा आंदोलन बहुत लंबे दिनों से चल रहा है, आज तैंतीसवां दिन है। निश्चित रूप से अभ्यर्थियों की संख्या कम हो गई है, चूँकि लंबा आंदोलन चलता है तो थोड़ा लोगों में रुझान कम हो जाता है। दूस, दूसरी बात यह है कि लोग, हमारी जो टीम है, डेलीगेशन टीम, कई लोगों की टीम राहुल गांधी से मिलने के लिए प्रयासरत है, कई लोगों की टीम सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग को लेकर वहाँ पे वकीलों से संपर्क में लगी हुई है। दूसरी चीज़ है कि हम भी रांची में हमारी भी टीम जो है मंत्री से, विधायक से मिलने के लिए प्रयासरत है, चूँकि चौबीस को कैबिनेट का मीटिंग है, उसमें हमारी बातों को प्रमुखता से रखा जाए, इसके लिए लगे हुए हैं लोग। और बाकी जो हम लोग बचे हैं, कुछ लोग यहाँ पे धरने धरने को जारी रखे हुए हैं, क्योंकि ये भी ज़रूरी है और लोग जुड़ते हैं। फिर वही बात है कि लंबे दिनों तक चलने से थोड़ा सा रुझान कम हो जाता है।
आपने कहा कि कुछ लोग गिरिडीह भी गए, वो लोग क्या करने गए?
हाँ बिल्कुल, कांग्रेस का चिंतन शिविर चल रहा है तीन दिनों का, बीस इक्कीस बाईस। तो वहाँ पे जो उधर से क्षेत्र के जो पंचायत सचिव अभ्यर्थी हैं, प्लस यहाँ से भी कुछ बच्चे गए हुए हैं, जो माननीय प्रभारी हैं अविनाश पांडे कांग्रेस के, उनसे मिलने के लिए, और तमाम विधायक और मंत्री भी वहाँ पे रहेंगे, उनसे भी मिलेंगे और अपनी बातों को रखेंगे ताकि हमारी बातों को सरकार के समक्ष रखा जाए। चूँकि चिंतन शिविर उन लोगों का आयोजन इसलिए हुआ है क्योंकि जो उनका मैनिफेस्टो है, मैनिफेस्टो को jharkhand में लागू करवाना है, मैनिफेस्टो के अनुसार काम नहीं हो रहा है, उसको लेके चिंतन शिविर रखा गया है। तो मैनिफेस्टो में तो ये भी बोला गया था कि पंचायत सचिव का मुद्दा पहली कैबिनेट में आप लोग का आ, मामला मामले का समाधान कर लिया जाएगा, इस नियुक्ति दे दी जाएगी, आपकी नियुक्ति पत्र मिल जाएगी। तो इसको लेके भी लोग मिले हुए हैं। मैनिफेस्टो में हमारी बातों को आपने रखा था, तो हमारी समस्याओं का भी समाधान कीजिए।
जैसा कि आप जान रहे हैं, तैंतीस दिनों से हमारा जो पंचायत सचिव का आंदोलन है ये चल रहा है, पंचायत सचिव आंदोलन। और जैसे हम महिलाएं हैं, सड़क पे हैं महिलाएं, तैंतीस दिन से हम सुबह आते हैं, शाम तक भूखे प्यासे यहीं बैठे रहते हैं। बहुत सारी महिलाएं घर का काम अपना करके आती हैं, बहुत सारी महिलाएं अपने, मैं अपनी खुद की डेढ़ साल की बच्ची को छोड़ के आती हूँ घर पे। तो ये महिलाओं के साथ बहुत बड़ी समस्या होती है, लेकिन ये सरकार को समस्या दिखती नहीं है, क्योंकि वो तो वहाँ ऐशो आराम में गद्दी पे बैठे रहते हैं। तो उनको ये जो महिला महिला सशक्तिकरण, क्या वो इसी तरीके से महिला सशक्तिकरण करना चाहते हैं? वो ये रोड पर महिलाओं को बैठा के उसके बाद महिला सशक्तिकरण करेंगे, या हमें भी जो हमारा वाजिब है कि हमने परीक्षाएं भी दी हैं, हमने सारे जो उनका आहारता है वो पास किया है, स्किल टेस्ट पास किया है, और इतना सब कुछ करने के बावजूद jharkhand के बच्चों का भविष्य रोड पे है। तो वो अपने सिलेबस में ना प्रोटेस्ट को भी अब ऐड कर दे कि jharkhand में पढ़ना भी होगा, पढ़ने के बाद अगर लड़ना आएगा तभी उन्हें जॉब मिल सकती है, नहीं तो उन्हें जॉब नहीं मिलेगी। इसीलिए मेरा बस यही कहना है कि पंचायत सचिव का जो ये नियुक्ति है वो जल्द से जल्द पूरा करें, क्योंकि अब सब्र का बांध सभी स्टूडेंट का टूट चुका है। जो सुबह हम लोग एक टाइम खा के आते हैं वो हम लोग रात में सात आठ बजे यहाँ से जाते हैं, उसी समय खाते हैं। तो दिन भर हम लोग यहाँ पे भूखे प्यासे यहीं बैठे रहते हैं।
तो आपने सुना कि यहाँ पर महिलाओं को भी कितनी समस्याएं झेलनी पड़ती है, अपने छोटे छोटे बच्चों को घर पे छोड़ के आना पड़ता है। रांची से सहयोगी सोनू पांडे के साथ मैं राशिका बजाज, gn bharat.
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।